हेलो दोस्तों, मेरे न्यू वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, ssc cgl दो हज़ार बीस का फाइनल रिजल्ट आने ही को ही है। तो काफ़ी स्टूडेंट की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर सैलरी पर सेपरेट वीडियो बनाओ, तो हमने आज से एक न्यू सीरीज स्टार्ट की है जिसमें हम cgl में आने वाली सभी पोस्टों की कितनी सैलरी ग्रेड पे होता है उस पर डिस्कस करेंगे। तो उसी सीरीज़ को स्टार्ट करते हुए हम आज से TA की पोस्ट पर कितनी सैलरी मिलती है वो जानेंगे। तो TA, जैसे कि आप सभी पता है, TA लेवल थ्री की पोस्ट है जिसका ग्रेड पे होता है चौबीस सौ रुपये। तो चौबीस सौ पर चौबीस सौ पर बेसिक पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये बनता है, जो एक्स, वाई और जेड क्लास सिटी में सेम रहता है। अगर आप X class Y class city क्या होती है ये जानना, ये आपको पता नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ। एक्स क्लास सिटी वो सिटी है जिसकी पॉपुलेशन पचास लाख से अधिक है। ये सिटी अपने हैं अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, बॉम्बे, अहमदाबाद, कलकत्ता, पुणे। ये इतनी सिटियां हैं वो है एक्स क्लास सिटी जिनकी जनसंख्या पचास लाख से अधिक है। अब वाई क्लास सिटी वो सिटी है जिनकी पॉपुलेशन पचास लाख से तो कम है लेकिन बीस लाख से अधिक है। ये नॉर्मली आप हर स्टेट की कैपिटल को वाई क्लास सिटी में डाला जाता है। वो इसके अलावा भी काफ़ी सिटी है जिसकी जिसकी लिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और जो जिसकी पॉपुलेशन बीस लाख से भी कम है वो आती है जेड क्लास सिटी में। तो सिटी में क्यों बांटा गया है, तो इसके लिए जो एक्स क्लास सिटी है उस पर एच आर ए ज़्यादा मिलता है, TA ज़्यादा मिलता है। ये दो चीज़ का फ़र्क आ जाता है सिटी में बांटने से। तो हम जानेंगे एक्स वाई जेड तीनों सिटी में TA की कितनी सैलरी बनती है, कितना डिडक्शन होता है, सभी जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं। जैसे कि आपको पता है, एक सेकेंड रुकना। जैसे कि आपको पता है बेसिक पे तीनों सिटियों की सेम रहेगी। तो ग्रेड पे चौबीस सौ की बेसिक पे होती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ स्टार्टिंग में, तो तीनों में सेम रहेगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ, तीनों में पच्चीस हज़ार पाँच सौ ही रहेगी। डीए डीए अड़तीस परसेंट है एक जुलाई दो हज़ार बाईस को। दो हज़ार बाईस से कैलकुलेट कर रहा हूँ क्योंकि आपकी जो ज्वाइनिंग है जुलाई, जो जुलाई के बाद ही आनी है, तो मैं एक जुलाई जो अभी लेटेस्ट डाटा है उससे कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो उसके अकॉर्डिंग आपके अड़तीस परसेंट डी ए बन रहा है। तो डी ए है बेसिक का अड़तीस परसेंट है, तो ये इसका बनता है नौ हज़ार छः सौ नब्बे और वाई क्लास सिटी का नौ हज़ार छः सौ नब्बे और जेड क्लास सिटी का भी नौ हज़ार छः सौ नब्बे रुपये बनता है। और अब आगे चलते हैं H R A. Main different H R A में आता है क्योंकि H R A X class city का होता है सत्ताईस परसेंट, वाई क्लास सिटी का होता है अठारह परसेंट और जेड क्लास सिटी का होता है नौ परसेंट। तो इसके अकॉर्डिंग आप जैसे देख पा रहे हैं H R A X class city में बन रहा है छः हज़ार आठ सौ पिचासी रुपये, वाई क्लास सिटी में बन रहा है चार हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये और जेड क्लास सिटी में बन रहा है बाईस हज़ार पचानवे रुपये। अब आते हैं टी ए। ये टी ए क्या है? टी ए है ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस। आपको ऑफिस से घर, घर से ऑफिस जाने के लिए जो पेट्रोल जलता है उसको टी ए में के रूप में गवर्नमेंट हमें देती है। तो टी ए टी ए जो है वो जो चौबीस सौ लेवल पे है उस पर छत्तीस सौ रुपये एक्स क्लास सिटी के लिए फिक्स किया हुआ है और वाई और जेड के लिए अट्ठारह सौ रुपये फिक्स किया हुआ है। तो हम एज it is यहाँ रख रहे हैं। अब नीचे आइए तो T D A on T A, D A on T A क्या है भैया? D A on T A ये है भाई, जो टी ए है ट्रांसपोर्ट अलाउंसेस उस पर डी ए अलाउंसेस महंगाई भत्ता भी ऐड किया जाएगा। जैसे छत्तीस सौ रुपये अभी ये टी ए है, टी ए पर अड़तीस हज़ार अड़तीस परसेंट का डी डी ए लगे है, तो छत्तीस सौ का अड़तीस परसेंट बनता है तेरह सौ अड़सठ रुपये। तो ये D A on T A हो गया। वैसे ही अठारह सौ का अड़तीस परसेंट बनता है छः सौ चौरासी रुपये और इसका भी छः सौ चौरासी रुपये। तो आप जान समझ पा रहे हैं D A on T A क्या है। अब हम ये सब ऐड करेंगे तो हमारी आएगी gross salary. Gross salary gross salary में क्या क्या ऐड होता है? Basic pay, D A, H R A, T A, D A on T A, ये सारे मिला के हमें ग्रोस सैलरी में ऐड होता है। तो gross salary X class city की कितनी बन रही है? सैंतालीस हज़ार तैंतालीस रुपये। वहीं वाई क्लास सिटी की बन रही है बयालीस हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये और जेड क्लास सिटी की बन रही है उनचालीस हज़ार नौ सौ उनहत्तर रुपये। तो ये तो हो गई अपनी ग्रोस सैलरी। अब उसमें से कटना क्या क्या है, क्या क्या चीज़ हमें कटती है जो सैलरी नहीं आती इन हैंड सैलरी में जो कटता है वो क्या क्या है। सबसे पहले डिडक्शन में आता है N P S. N P S क्या है भैया? ये है नेशनल पेंशन स्कीम। दो हज़ार दो के बाद जो भी सरकारी एम्प्लॉय आए हैं उन्हें नेशनल पेंशन स्कीम दी जाती है। नेशनल पेंशन स्कीम में ये होता है, प्रावधान होता है जो आपका बेसिक प्लस डी ए है, बेसिक प्लस डी ए, जैसे इसका बेसिक प्लस डी ए पच्चीस हज़ार पाँच सौ और नौ हज़ार छः सौ नब्बे, इसका टोटल का दस परसेंट डिडक्ट कर लिया जाएगा। जैसे इन दोनों को टोटल करें तो अपने पास आ रहा है पैंतीस हज़ार एक सौ नब्बे रुपये। तो इसका दस परसेंट निकाले तो पैंतीस सौ उन्नीस रुपये निकल के आ रहा है। तो ये एन पी एस कम हो जाएगा आपकी सैलरी से, और ये एन पी एस कम नहीं होगा, ये एन पी एस आपके एन पी एस अकाउंट में चला जाएगा जो आपको रिटायरमेंट के समय मिलेगा। और सेम वाई क्लास सिटी में होगा, जेड क्लास में भी एन पी एस बराबर ही कटेगा, क्योंकि N P S D A on basic पे ही दस परसेंट होता है। तो इसमें सिटी का कोई रोल नहीं आ रहा है, X class, Y class, Z class का कोई रोल नहीं है। और एन पी एस में एक बात और बता दूँ, जैसे अपना ये दस परसेंट काटता है तो गवर्नमेंट का चौदह परसेंट खुद कंट्रीब्यूट करते हैं जो अपनी एन पी एस अकाउंट में आते हैं। एन पी एस अकाउंट एक पेंशन अकाउंट है जो आपको रिटायरमेंट में आपको देते हैं। इसके अलावा अदर खर्चा, अदर डिडक्शन में अपन माने तीन सौ तीन सौ रुपये मैंने लिखे हैं, ये नॉर्मली तीन सौ दस बीस रुपये ऊपर भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। इन तीन सौ में से मेन खर्चा है वो है ढाई सौ रुपये, वो है ढाई सौ रुपये C G H S. C G S के, अब सी जी एच एस क्या है भैया? सी जी एच एस है सेंट्रल गवर्नमेंट, मैं लिख देता हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, ये है सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम। इसके आपके हर महीने ढाई सौ रुपये कटते हैं। उसके बाद आपको एक सी जी एच एस कार्ड बन जाता है। उसके बाद आप प्राइवेट हॉस्पिटल में कहीं भी दिखा सकते हो, उसका क्लेम सारे ऑफिस से मिल जाता है। तो ये ढाई सौ रुपये उसके कटते हैं। इसके अलावा पचास रुपये नॉर्मली रिक्रिएशन क्लब के हुए, यूनियन के हुए, अदर एक्सपेंसेस हो, वो पचास रुपये आप मान सकते हैं कटते हैं। तो ये हो गई अदर डिडक्शन की। तो अब अपनी इन हैंड सैलरी कितनी आएगी? तो अब ग्रोस सैलरी ये रही। अब इनमें से अपन टोटल डिडक्शन है जो निकाल दें, जो अड़तीस सौ उन्नीस रुपये तीनों के आ रही हैं, तो अपने पास आएगी नेट सैलरी। नेट सैलरी मतलब इन हैंड आपके अकाउंट में कितना आएंगे। तो एक मोटा मोटी एक्स क्लास सिटी में टी ए जो अभी लगेगा दो हज़ार बीस में, दो हज़ार बीस की S S C C G L की वैकेंसी से, तो उसको एक्स क्लास सिटी में दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई लगता है तो उसे तैंतालीस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये इन हैंड मिलेंगे, तैंतालीस हज़ार दो सौ चौबीस रुपये इन हैंड मिलेंगे। और वाई क्लास सिटी में लगता है तो अड़तीस हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपये मिलेंगे। और जेड क्लास सिटी में मिल लगता है तो छत्तीस हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये मिलेंगे। अब ये जो डाटा मैंने दिए हैं, ये डी ए कैलकुलेट मैंने जुलाई दो हज़ार बाईस से किया है। और जो एच आर ए है वो भी मैंने बता देता हूँ। H R A X class city में सत्ताईस परसेंट मिलता है बेसिक का, और वाई क्लास सिटी में अठारह परसेंट मिलता है, और जेड क्लास सिटी में नौ परसेंट मिलता है। होप आपको ये आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर इन्फॉर्मेटिव लगे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।